वो अगर आप नोत नहीं करोगे ना, मैं बता रहा हूँ, आप बहुत बड़े बूजर होगे हैं इस question रहे हैं इस question रहे हैं कम से कम अगर बीस question देखें वो भाई साव, बहुत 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 नमस्कार जन्ता, विद्यारती अरजुन के रूप में आपका एड़ूटेनर कुमार गुरू द्रोना चाहरे के रूप में आपका एड़ूटेनर नेतिन गुपता बहुत स्वागत करते हैं cat 21 slot 1 से उठाए गए geometry के सवाल में जो कि circle और triangle का है और ये in circle का सवाल है जो कि बहुत बार मैंने देखा sir आते हुए इंसक्राइब्ड किया हुए circle किसी triangle के अंदर या किसी ने किसी चतरभूच के अंदर तो sir इस सवाल में कोई ऐसी खास बात जो बच्चे लोगों को अभी से जानना चाहिए देखो इस question में जो concept चुपा हुआ है मैंने उस concept पे कम से कम अंदर बीस question देख चुकर हूँ cat में ओ भाई साब बहुत ही important है जे बात और इसमें कोई आईसी hint ये trick जो आप देना चाहेंगे sir जो बच्चे लोग attempt कर सके कोई hint नहीं दोगा मैं पहले try करो उसके बाद देखते हैं बिना hint वाले सवाल को आपका भा सवाल को पढ़ते हैं बहुत ही नन्ना मुन्ना सा सवाल है a circle of diameter 8 inches is inscribed in a triangle ABC where B angle is 90 degree so right angle triangle जे बात sir if BC is equal to 10 inches then the area of triangle in the square inches is तो क्या करें पहले कित्र बनाएंगे sir पहले तो ठेक है तो ये एक क्या है मेरे पास right angle triangle त्रभूज और इस right angle triangle के अंदर क्या बना हुआ है एक वृत बना हुआ है sir और let's say the sides are what a b and c b c कितनी given है b c 10 है और इस circle की radius कितनी given है 8 by 2 यानि कि 4 inches so radius of this circle is 4 और मुझे क्या calculate करना इसका sir त्रिभूज का हमें area निकालना है ठीक है so what is the area of a triangle sir 1 by 2 into lamba guna आधार मैं क्या मोना तो नहीं तो a equal to half into base into height अब base तो मुझे पता है क्या है base तो 10 है और height क्या होगी तो जब तक मैं height calculate नहीं करो इसका area आएगा ना अनसो जब भी एक inscribed circle होता है ना तो एक और formula होता है मुझे अपने घर जाना है कौम सा sir that is area is equal to a small r into s अब ये s कौन है sir और ये area किसका है sir ये तेको a represents the area of a triangle and r is basically in radius okay in radius क्यों बोलते है क्योंकि ये circle क्या है inscribed है okay इसके जो radius है उसके लिए particular term है that is known as in radius और s क्या चीज है sir ये that is semi perimeter किसकी perimeter ये भी बिलकुल सही है क्योंकि semi perimeter circle का भी हो सकता और triangle का भी बट ये जो s है ये क्या है triangle का semi perimeter sir ये a is equal to r in radius sir मैंको मास कर दिया sir मेरे से sir याद रिख कर दीजिए ताकि मुझे याद रहे याद रहे याद रहे तो फिर कुछी तरीके से बताए sir गरीब हो वाला अब देखो area equal to small r into a important formula है but इस question को बिना इस formula के भी solve कर सकते है ये बात में ये कैसे आता है ये बहुत ही important है अब इस circle का एक center होगा yes let's say the center of the circle is o देदू o से b को join कर दो o से c को join कर दो और o से a को join कर दो पूरा जो triangle है ये तीन triangle में divide हो गया oh yes ठीक है अब आप o से perpendicular drop कर दो तो ये में perpendicular drop करूँगा तो ये angle 90 degree होगा और ये radius भी है okay similarly triangle a oc में perpendicular drop करूँगा तो ये 90 degree और ये radius क्या है small r और यह में perpendicular drop किया, तो यह 90 degree यह भी किया है? Got it. So, अब देखो, मैं लिखना हो यह पे ABC. यह जो bracket है, it represents the area of the triangle ABC. So, area of the triangle ABC is equal to, can I say area of triangle BOC? Yes, sir. Plus area of triangle AOC? Yes, sir. Plus area of triangle AOB. अब area of triangle ABC. यह मुझे calculate करना है? Let's say that is capital A. Yes, sir. अब BOC is equal to what? Half into base into height. Got it. ठेक है? अब माल लो, यह side है मेरे पास. यह X है और यह length Y है और यह length क्या है? Z. So, अब area क्या जाएगा? Half, BOC का base कितना है? X और height क्या है? R. Plus. AOC का क्या हो जाएगा? Half into Y into R. और AOB का क्या हो जाएगा? Half into Z into R. अब समझा, sir. So, यह R, Y, 2 तो common आगया? बिल्कुल. और अंदर क्या बच गया? X plus Y plus Z. So, यह क्या आगया? यह आगया perimeter. So, perimeter by 2 is? Semi-perimeter. So, area equal to R into semi-perimeter. Okay. Now, I know A is equal to R into S कहां से आया? अब यह याद रहेगा, sir. अब यह बहुत असान होगा. So, अब यह तो पता चल गया. मुझे दोनों में से कोई भी formula यूज करो. उसके लिए मुझे बाकी के दो sides पता होने चाहिए. ABC तो पता चाहिए, sir. So, अब मैं कहता हूँ, कि यह center है, sir. यहाँ से मैंने perpendicular drop किया. तो यह radius 4 हो गया. दो सा perpendicular drop किया. यह radius 4 हो गया. अब देखो, यह जो मेरे पास, यह छोटा सा square बन गया. क्यों बना square? क्योंकि यह 4 एंगल क्या होगा है? 90 degree. clean तो दिखाई दे रहे हैं, तो 4 भी 90 degree होगा. Yes or no? और 2 sides equal है. तो यानि 4 sides equal होगी. दो adjacent side equal. अब देखो, यह 2 adjacent side equal है. अब rectangle है, तो opposite sides भी equal होते हैं. यह बाद. तो यह 4 and 4, यह क्या बन गया? square. यह बाद. अब नीचे जो base थी, BC, इसकी total length क्या है? 10 थी. 10 थी. यह 4 है, यहां से यहां तक. तो यह distance कितनी हो गई? 10 minus 4. Which is? 6. 6. And total is 10? Yes sir. अब किसी भी circle की एक property होती है. Length of tangent is always equal. Equal. यहाद आया? जनता माफ नहीं करेगी. बहुत जूर से यहाद आया, sir. तो अब मैं पॉइंट के नाम दे जेता हो. तेक है? Let's say this is point P, this is point Q, and this is point R. Okay. So can I say that the length CR is equal to CQ, length of tangent. So CQ is equal to how much? 6. अब length AQ is equal to let's say X. So AQ और A P के length equal होगी. Same होगी. क्योंकि वो भी tangent है. विकुल से. From one point, so यह भी X होगी. So मेरे पास AB के length क्या होगी? X plus 4. Perfect. और AC के length क्या होगी? X plus 6. Perfect. तो Pythagoras theorem में apply कर सकता हो है? हाँ, सब तो equation लगा के solve. So Pythagoras theorem से क्या आएगा? X plus 4 का whole square plus 10 square and it is equal to what? X plus 6 का whole square. Solve करो, इससे X आजाएगा. Yes, sir. X आगया तो AB की height आजाएगी. बिल्कुल आजाएगा. और एक बार height आगया तो area भी आजाएगा. So is that clear now? बहुत ज्यादा, sir. मजा आया. बड़ पता है, यह जो इतना calculation कर रहे हो ना, इसके भी करने की जोड़ोती भी. वह भाई, मारो मुझे मारो. फिर से आगया, sir. अब क्या है, sir? इसमें शातर दमाग? Pen drop method. PDP, इसमें PDP है कोई? Yes. जाड़ो लगा आप. चाड़ो, sir. आप खाहां से निकालते हो, sir. यह सब दी. जब भी मैं right angle triangle देखता हो, तो मुझे हमेशा एक चीज़ सबसे पहले strike. अब तो मुझे भी strike करने लगी, sir. क्या है वो? पाइता गोरस प्रमिया है. उसके जो triplets बनते हैं, वो. तो that's right. अब यह जो triangle था, ABC, इसमें base कितनी है? 10. 10 है. अब मैं यह question जब देखता हूना, यह तो theta question है. Yes, sir. तो answer तो integer होगा? वो भी positive. वो भी positive होगा. तो मुझे एक चीज़ strike करता है, जब भी right angle triangle देखता हो, कि it might be possible कि बाकी की दो side भी क्या हो? इंटीजर हो. ओके. ठीक है? अगर दो sides इंटीजर है, तो pythagorean interpret होगा? येस. और 10 से start होने वाला pythagorean interpret, यह तो मुझे यारत है? यह सर्. यह मैं derive भी कर सकता हूँ? हाजर. और कैसे derive कर सकते हैं, यह मैंने explain किया था, quant के question number 7 है. तो यह even number है, 10. तो क्या करना है? 10 का square लोंगा? और उसको 4 से divide दर देंगा. बिलकुल सही. So, 10 square क्या होगा? 100. और 100 को 4 से divide करूँगा, क्या है? 25. Yes, sir. So, the remaining two sides है, plus minus 1. 24 and 26. So, possibility है कि side AB 24 हो, और side AC क्या हो? 26 हो. Again, I am saying it's a possibility. और उसे verify करने के लिए मैं use कर सकता हूँ. देखो, radius क्या थी? यह 4 था. यह भी 4 था. यह बात. तो यह 4 और यह 4 हो गया? यह बात. तो यह distance 6 हो गया? 6 हो गया. तो यह tangent भी क्या हो जाएगा? 6 हो गया. तो यह tangent क्या हो जाएगा? 20. और इस साइड, side AB से यह लेंच 4 है. तो यह जो दूसरा tangent यह भी क्या होगा? 20. 24 minus 4. और यह बात. तो यानि कि हमने सही लिया था. यानि कि जो भी हमारा जमसंता हो क्या है बिलकुल? सही है. dokładना है बात. अखेसा हो 10 है क्या है ऍया है भी कमणस जाएगा CO liar? और एक चीज और अब अगर यह पाइथोगोरियन ट्रिप्लेट्स याद नहीं है तो प्लीज यह तो सीखी लो कि इवन ओड कैसे निकालते हैं फिर से बता रहा हूँ कॉंट 7 का जो वीडियो वो देख लो उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है और आपने इस वीडियो के दोरान भी उसका लिंक देख रखाओगो तो क्लिक करें और जा करके तेख लिज़े फटाफट और जो चोटी-चोटी चीज़े सर बताते हैं बोड़ा गिरी ओफ जो हमने एक्स मान के किया था हूँ तो इसी लिए कहते हैं कि स्वस्तर ही ए व्यस्तर ही और मस्तर ही ए क्योंकि आसान है हो जाएगा और नहीं होगा तो बना ही रहे और बनाते रहेंगे भाई-लोक्स टाटा एडियो बाई-बाई-बाई-जैन मूजिक मूजिक